आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे अगर आपने July 2022 में फ़र्स्ट ईयर में एडमिशन लिया है या फिर July 2022 में सेकेंड ईयर का री रजिस्ट्रेशन करवाया है या फिर July 2022 में थर्ड ईयर का री रजिस्ट्रेशन करवाया है तो आपका Exam कब होगा और कब आपको Assignment बना करके सबमिट करना होगा। इसके अलावा आपके लिए वैलिड Assignment का क्वेश्चन पेपर कौन सा है, इसकी आप पहचान कैसे कर सकते हैं, इन सब चीज़ों के बारे में जानने के लिए वीडियो को कंप्लीट देखिए और इग्नू से रिलेटेड ऑथेंटिक और ऑफिशियल अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नए वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको इस वाले पेज पर आना है और यहाँ पर आने के बाद आपको अपना अकाउंट लॉगिन करना होगा, जिसके लिए यहाँ पर आप इनरोलमेंट नंबर डालेंगे। यहाँ से आप अपना प्रोग्राम कोड सेलेक्ट करेंगे, वेरिफिकेशन कोड जैसा यहाँ पर लिखा हुआ है यहाँ पर लिखेंगे, सबमिट पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ से आप ये चेक कर सकते हैं कि आपने फ़र्स्ट ईयर में एडमिशन कब लिया है या फिर सेकेंड ईयर का री रजिस्ट्रेशन कब करवाया है या फिर थर्ड ईयर का री रजिस्ट्रेशन कब करवाया है। पहले बात करते हैं Exam के बारे में, क्योंकि इसको लेकर के बहुत सारा कंफ्यूजन रहता है, तो इसको आप बहुत ही ध्यान से समझिए। अगर आपने July 2022 में किसी भी सेमेस्टर बेस्ड प्रोग्राम में एडमिशन लिया है, जैसे कि बीसीए, एमसीए, एमबीए या फिर एमकॉम, जनवरी 2022 से जो एमकॉम प्रोग्राम है इसको सेमेस्टर वाइज कर दिया गया है, Exam आपको सेमेस्टर वाइज देना होगा। तो अगर आपने July 2022 सेशन में किसी भी सेमेस्टर बेस्ड प्रोग्राम में एडमिशन लिया है तो जो आपका Exam है वो दिसंबर 2022 सेशन में होने वाला है। इसके अलावा अगर आपने July 2022 सेशन में किसी भी छः महीने के सर्टिफिकेट कोर्स में एडमिशन लिया है, जैसे कि सीएफएन या फिर सीएलआईएस, तो आपका भी जो Exam है वो दिसंबर 2022 सेशन में ही होने वाला है। इसके अलावा इग्नू की तरफ से आपको ये भी बताया गया है कि जो दिसंबर 2022 सेशन का Exam है वो 2 दिसंबर 2022 से स्टार्ट होंगे और 9 जनवरी 2023 तक चलने वाले हैं। और इग्नू में ये होता है कि आप जितने भी सब्जेक्ट का Exam देने वाले हैं उनका आपको Exam फीस सबमिट करना होता है और Assignment बना करके भी सबमिट करना होता है। और दिसंबर 2022 Exam के लिए जो एग्जामिनेशन फीस सबमिशन का लास्ट डेट है लेट फीस के साथ वो है 25 नवंबर 2022 और Assignment सबमिशन का लास्ट डेट है दिसंबर 2022 Exam के लिए 30 नवंबर 2022। लेकिन चांस तो इतना है कि जो Assignment सबमिशन का लास्ट डेट है इसको एक बार और एक्सटेंड किया जा सकता है। तो अगर आपने अभी तक Exam फीस सबमिट नहीं किया तो आप Exam फीस सबमिट कर सकते हैं और Assignment बना करके सबमिट नहीं किया है तो Assignment बना करके सबमिट कर सकते हैं दिसंबर 2022 Exam के लिए। और इग्नू के तरफ से दिसंबर 2022 Exam के लिए जो Exam का फाइनल डेट शीट है वो भी जारी कर दिया है। अगर अभी तक आपने डेट शीट को नोट नहीं किया है तो इस वीडियो को देखने के बाद आप Exam का शेड्यूल नोट कर सकते हैं और शेड्यूल के अकॉर्डिंग आपको Exam देने के लिए जाना होगा। और अब बात करते हैं कि अगर आप बैचलर डिग्री प्रोग्राम के स्टूडेंट है, आपका प्रोग्राम ईयरली बेस्ड है, जैसे कि B T S, B A G, B com G, B S C G और बी ए के जितने भी ऑनर्स के प्रोग्राम हैं, और आपने July 2022 सेशन में फ़र्स्ट ईयर में एडमिशन लिया है या फिर July 2022 सेशन में आपने सेकेंड ईयर का या फिर थर्ड ईयर का री रजिस्ट्रेशन करवाया है, तो जो आपका Exam है यानी कि इन तीनों ही सेशन का जो Exam है वो जून 2023 सेशन में होने वाले हैं। और ऐसे ही अगर आपका मास्टर डिग्री का प्रोग्राम है, आपका प्रोग्राम ईयरली बेस्ड है, जैसे कि M A Hindi, M A English, M A sociology, M A history, M A political science और इसके अलावा और भी बहुत से प्रोग्राम हैं। और आपने July 2022 सेशन में फ़र्स्ट ईयर में एडमिशन लिया है या फिर July 2022 सेशन में आपने सेकेंड ईयर का री रजिस्ट्रेशन करवाया है, तो आपका जो Exam है वो जून 2023 सेशन में होने वाले है। और इसके अलावा जिनका भी C B C S based programme है, यानी कि चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम, जैसे कि B A G, B com G, B S C G और बी ए के जितने भी ऑनर्स के प्रोग्राम हैं, तो आपका ये कन्फ्यूजन रहता है कि हमारा Exam सेमेस्टर वाइज होगा या फिर ईयरली बेस्ड होगा, तो इसके बारे में भी बात कर लेते हैं। जैसे कि ये एक एप्लीकेशन फॉर्म है एडमिशन का बैचलर ऑफ आर्ट्स का, तो इसमें जो आपको एडमिशन का एप्लीकेशन फॉर्म दिया जाता है, यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर सेमेस्टर वन भी लिखा हुआ रहता है और सेमेस्टर टू भी लिखा हुआ रहता है। तो ऐसे में आप कंफ्यूज हो जाते हैं कि हमें Exam सेमेस्टर वाइज देना होगा या फिर ईयरली बेस्ड देना होगा। तो यहाँ पर सेमेस्टर वाइज भले ही लिखा हुआ है, लेकिन आपको Exam ईयरली बेस्ड देना होगा। फ़र्स्ट और सेकंड सेमेस्टर का Exam आपको एक साथ ही देना होगा और Assignment भी आपको एक साथ ही सबमिट करना होगा। इसके अलावा अगर आप डिप्लोमा प्रोग्राम के स्टूडेंट हैं या फिर पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा प्रोग्राम के स्टूडेंट है, आपका प्रोग्राम ईयरली बेस्ड है और आपने भी July 2022 सेशन में एडमिशन लिया है, तो आपका जो Exam है वो जून 2023 सेशन में होने वाले हैं। प्रोग्राम कोड का एग्जाम्पल आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये सभी ईयरली बेस्ड प्रोग्राम है। और अब बात करते हैं Exam फॉर्म के बारे में और Assignment के बारे में, तो इसको भी आप ध्यान से समझिए। IGNOU में यह होता है कि जून टर्म एंड एग्जामिनेशन के लिए जो Exam फॉर्म है वो नॉर्मली मार्च में जारी कर दिया जाता है, लेकिन कई बार इसमें टाइम लग जाता है। तो जब भी Exam फॉर्म आते हैं तो आपको Exam फीस ऑनलाइन सबमिट करना होगा जून 2023 Exam के लिए। और Exam फीस रहता है पर सब्जेक्ट का दो सौ रुपये, अकॉर्डिंग टू सिचुएशन इसमें बदलाव भी किए जा सकते हैं और Exam फीस आपको ऑनलाइन ही सबमिट करना होगा। और इसके अलावा जून टर्म एंड एग्जामिनेशन के लिए Assignment भी आपको सबमिट करना होता है और Assignment सबमिशन का लास्ट डेट रहता है 31 मार्च 2022, लेकिन लास्ट डेट को एक्सटेंड कर दिया जाता है और आपको अप्रैल एंड तक Assignment सबमिट करने का मौका दिया जाता है। और Assignment सबमिशन जो है वो जून टर्म एंड एग्जामिनेशन के लिए मार्च में सबमिशन स्टार्ट हो जाता है। मार्च के फ़र्स्ट वीक से आप Assignment को सबमिट कर सकते हैं। और इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि आपको Assignment कौन सा बनाना होगा, तो उसके बारे में भी बात कर लेते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया, जून 2023 एग्जामिनेशन के लिए आपको Assignment जो है 22-23 सेशन का बना करके सबमिट करना होगा। फिलहाल अभी आपके लिए 22-23 सेशन का Assignment ही वैलिड है जून 2023 एग्जामिनेशन के लिए। जो 22-23 सेशन का Assignment का क्वेश्चन पेपर है वो कुछ सब्जेक्ट का IGNOU के वेबसाइट पर अपडेट कर दिया गया है, लेकिन कुछ सब्जेक्ट का नहीं किया गया है, उसमें अभी बहुत टाइम है। समय से पहले ही Assignment का क्वेश्चन पेपर अपडेट कर दिया जाएगा, फिर आप Assignment को बना करके जब भी समय आता है मार्च में तो आप सबमिट कर सकते हैं।
और Assignment का क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करने के लिए आपको इस वाले पेज पर आना होगा और यहाँ पर आपको मिल जाएगा 22-23 सेशन का Assignment. सभी प्रोग्रामों का अलग-अलग अपडेट किया गया है, तो यहाँ से आप Assignment का क्वेश्चन पेपर डाउनलोड कर सकते हैं। अभी कुछ सब्जेक्ट का ही क्वेश्चन पेपर अपडेट किया गया है। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कोई क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हैं।